नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का Rpsc exams YouTube channel पर। साथियों, आज के इस वीडियो में अपन संस्कृत में एक टॉपिक ऐड किया गया है यूनिट नंबर दो में। टॉपिक का नाम है अलंकार। और साथियों, निश्चित तौर पे जो आपका यूनिट नंबर दो है भाषा द्वितीय में, उसमें एक श्लोक आएगा और उसमें अलंकार का अगर प्रश्न बनता है तो वो ये बनेगा कि निम्न श्लोक में या उपयुक्त श्लोक में कौन सा अलंकार है। तो साथियों, वहाँ पे अलंकार का भेद आपको बताना पड़ेगा। बस इतनी ही बात जो वो पूछी जाएगी। यूट्यूब पे आपको ढेर सारे वीडियोज़ अलंकार के साथियों मिल जाएंगे, जिसमें विभिन्न विद्वानों के द्वारा अलंकार की जो परिभाषाएं दी गई हैं वो भी मिलेंगी। लेकिन अपने को वो याद रखने की निश्चित रूप से कोई आवश्यकता नहीं है। निश्चित रूप से अपने को ये याद रखना ज़रूरी है कि अलंकार जो अपना श्लोक जो होगा, जो भी एक श्लोक अपने को देंगे उसमें अलंकार कौन सा होगा, एक यही प्रश्न बन सकता है। ठीक है साथियों, तो अलंकारों के प्रकारों से अपन सीधा स्टार्ट करेंगे और जो इम्पोर्टेंट प्रकार है बस उन्हीं को देखेंगे। वैसे अलंकार बहुत ज़्यादा होते हैं और इनके नियम इतने ज़्यादा हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि अलंकार को वही व्यक्ति सही से पहचान सकता है जिसको भाषा का बहुत ही शानदार ज्ञान है, यानी कि संस्कृत भाषा जिसकी खुद की भाषा रही हो, जिसको पढ़ना अच्छे से आता हो, बिल्कुल अच्छे से उसका अर्थ पता हो, वही केवल अलंकारों को, पूरे अलंकारों को कर सकता है। अदरवाइज कुछ अलंकार ऐसे हैं जिनको अपन पहचान सकते हैं थोड़े से शब्दों को खोज करके। बस वही ट्रिक्स मैं आपको बताऊंगा साथियों। इसके अलावा अलंकार अपन ज़्यादा नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि अगर पढ़ेंगे न तो अपने वो समझ में आएंगे और न ही अपने को, जैसे अपने को मतलब एक प्रकार से अर्थ अगर नहीं समझ आएगा तो अपन उसका अलंकार का पता नहीं लगा सकते कि इसमें कौन सा अलंकार है। तो अर्थ समझ में आना जो वो आवश्यक है और अर्थ जो वो किसी भी व्यक्ति को वही व्यक्ति समझ सकता है जिसके संस्कृत भाषा अच्छे से रही है। तो अपन इस प्रकार से अलंकार को पढ़ेंगे कि इसमें आपको जो है वो अर्थ समझने की आवश्यकता न पड़े, उन अलंकारों को अपन करेंगे जिनको अपन सीधे कर सकते हैं। चलिए साथियों शुरू कर लेते हैं। देखिए, सबसे पहले बात करूंगा शब्दालंकार की। जब किसी शब्द विशेष के कारण ही काव्य में अलंकार रहता है तो वहाँ शब्दालंकार होगा। यानी कि कोई शब्द विशेष बार बार आ रहा है, कुछ ऐसा हो रहा है, कोई वाक्य आपका जैसे कोई आपका व्यंजन या स्वर जो है वो बार बार आ रहा है, तो उस वजह से अलंकार है वो शब्दालंकारों के अंतर्गत आएंगे। अनुप्रास अलंकार, यमक अलंकार जो अलंकार होते हैं, ये अलंकार किसके उदाहरण? आपके शब्दालंकार के ही उदाहरण हैं। इसी प्रकार एक अर्थालंकार होता है। दूसरा प्रकार, जब किसी काव्य में अर्थगत चमत्कार पाया जाता है तो वहाँ अर्थालंकार साथियों होगा। जैसे काफ़ी सारे शब्द होते हैं, जैसे एक ही शब्द का एक जगह तो अलग अर्थ है, दूसरी जगह अलग अर्थ है, इस प्रकार का अर्थगत एक प्रकार से जो चमत्कार पाया जाएगा वो आपका उपमा अलंकार, रूपक अलंकार, उत्प्रेक्षा अलंकार आदि अलंकार इसमें आएंगे। ठीक है साथियों, और उभयालंकार जो है उभयालंकार यानी कि जिसमें दोनों के शब्द और अर्थ दोनों का चमत्कार पाया जाए वो उभयालंकार होगा। और जैसे श्लेष है, वक्रोक्ति अलंकार है, ये उभयालंकार के एग्जाम्पल। देखिए साथियों, इनको बिल्कुल भी रटने की आवश्यकता नहीं है। आपको यमक अलंकार में भी जो है एक शब्द के जो है अलग एक शब्द बार बार प्रयोग किया हुआ मिलेगा और उसका अर्थ भी अलग अलग होगा, लेकिन वो अर्थालंकार नहीं हो जाएगा। ठीक है, अर्थालंकार में क्या होगा कि मतलब एक प्रकार से पूरे अपने जब श्लोक का अर्थ निकालेंगे उसके आधार पे अपन बता पाएंगे कि ये अर्थालंकार है ना। तो अर्थगत चमत्कार उसमें पाए जाते हैं, यानी बोला कुछ जाएगा उसका अर्थ कुछ निकलेगा, इस प्रकार से अर्थालंकार वो रहेगा। लेकिन इतना डिटेल में अपने को जाने की आवश्यकता नहीं है, अपने सीधे सीधे अलंकार पूछेंगे कि इसमें अलंकार कौन सा है, वही अपन पहचानने की कोशिश करेंगे। चलिए साथियों शुरू कर लेते हैं। देखिए सबसे पहले मैं बात करूंगा अनुप्रास अलंकार की। अगर अनुप्रास अलंकार की बात की जाए तो जब किसी पद में एक या एक से अधिक व्यंजन वर्णों की एक निश्चित क्रमानुसार आवृत्ति होती है तो वहाँ अनुप्रास अलंकार होता है। जैसे हम सब लोग हिंदी में पढ़ते हैं कि चंदू के चाचा ने चंदू की चाची को चांदी की चमची से चटनी चटाई, तो यहाँ पे च च बहुत ज़्यादा बार आ रहा है, इसलिए यहाँ पे अनुप्रास अलंकार होगा। तो वही वाली बात है कि एक ही व्यंजक वो बार बार रिपीट यहाँ पे हो जाएगा। जैसे एग्जाम्पल इसमें दे रखा है, एको देवः केशवो वा शिवो वा होएकम मित्रम भूपतिर्वा यतिवा यतिर्वा एको वासः पत्ने वा वने वो एका नारी सुंदरी वा दरीवा। ठीक है, तो ये यहाँ पे एक प्रकार से आपको श्लोक दिया गया साथियों। इसमें देखिए कौन से ऐसे आपके वर्ण हैं जो बार बार में आ रहे हैं, कौन से ऐसे व्यंजन हैं जो बार बार में आ रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे प्रस्तुत पद में प्रथम चरण में स और व, देखिए आप देख सकते हैं ये रहा स आपका, ये वह रहा, ये बार बार आ रहे हैं। देखिए स और वह जो वो दे वह वह यहाँ पे चार पांच बार वह वह आ गया है, स भी काफ़ी बार आ गया है। इस प्रकार से बार बार यहाँ पे रिपीट हुए हैं। ठीक है, तो ये जो रिपीटिशन है ये साथियों क्या कहलाता है आपका, एक प्रकार से अनुप्रास अलंकार के अंतर्गत आएगा। इसी प्रकार द्वितीय चरण में तय और वह वर्ग वह वर्ण रिपीट हुआ है, तृतीय चरण में वह और न वर्ण रिपीट हुआ, और चतुर्थ चरण में द और र जो है वो आपका रिपीट जो है वो देखिए साथियों यहाँ पे हुआ है, और वह भी यहाँ पे रिपीट हुआ है। तो ये अलंकार जो है वो क्या कहलाएगा आपका, अनुप्रास अलंकार। इस प्रकार से आपको पहचानना पड़ेगा, बड़ा ही आसान मतलब सिस्टम है अनुप्रास अलंकार का। तो बिल्कुल सीधा सीधा ये देखा आप लोग आराम से देखिए, आराम से इसको पहचान सकते हैं, कहीं इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो अनुप्रास अलंकार मेरे हिसाब से बड़े आसानी से समझ आ जाएगा। और जहाँ तक संभावना है, जहाँ तक मुझे लगता है आपको सीधा सीधा प्रश्न अलंकार में अगर मिलेगा तो अनुप्रास अलंकार का मिल सकता है साथियों। ठीक है, चलिए औरों को भी अपन करते हैं। अब जो अनुप्रास अलंकार है आपका, उसके मुख्यतः पांच भेद माने जाते हैं। एक है छेकानुप्रास, दूसरा है वर्त्यानुप्रास, वर्त्य अनुप्रास, तीसरा श्रुत्य अनुप्रास, चार लाटानुप्रास और पांच अंत्यानुप्रास। अब देखिए साथियों, इन भेदों को अपन देखते हैं कि अनुप्रास अलंकार के ही भेद अगर ऑप्शन में आ जाएं तब अपन क्या करेंगे, तो उनको भी अपन बड़ी आसानी से पहचान सकते हैं। छेकानुप्रास जो उसमें क्या होगा, जब किसी पद में अनेक यानी कि कम से कम दो बार, कम से कम दो, किस जब किसी पद में अनेक व्यंजन या व्यंजन समूह की न केवल सॉरी की केवल एक एक बार आवृत्ति हो रही हो तो वह छेकानुप्रास अलंकार कहलाएगा। कहने का मतलब क्या है कि किसी एक पद में जो है या तो एक वर्ण की या फिर एक वर्ण समूह, वर्ण समूह का मतलब है जैसे न और द ये दो वर्ण हो गए तो ये वर्ण समूह बन गया अपना, है ना। तो ऐसे मतलब शब्द नहीं होगा, वर्ण समूह होगा। शब्द का तो अर्थ निकलता है लेकिन नद का कोई एक प्रकार से अर्थ न निकले तो आप इसको शब्द समूह बोल सकते हैं या फिर वर्ण समूह, सॉरी शब्द समूह नहीं, वर्ण समूह आप इसको बोल सकते हैं। तो इनकी आवृत्ति एक बार होगी बस, एक से ज़्यादा बार इनका रिपीटेशन नहीं होगा। ठीक है साथियों, तो ऐसा जो अलंकार रहेगा अनुप्रास अलंकार का वो छेका अनुप्रास कहलाएगा। एग्जाम्पल देखिए, आदाय बकुल गंधान निधिर कुर्वन पदे पदे भ्रमना भ्रमरान अयमेति मंदम मंदम कावेरी वारी पावनः पवनः। तो यहाँ पे देखिए साथियों, इस एग्जाम्पल में स्पष्ट तौर पे अपन देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने लिखा भी है, देखिए प्रस्तुत पद में न ध वर वन इत्यादि व्यंजन समूह की एक एक बार आवृत्ति हो रही है, अतएव यहाँ पे छेकानुप्रास अलंकार होगा। देखिए देखिए साथियों, यहाँ पे लिखा हुआ है न ध, ठीक है, न ध लिखा हुआ है, यहाँ पर भी न और ध दोनों हैं। यहाँ पे देखिए पदे पदे, ठीक है, इसी प्रकार न द और न द, यानी कि न द एक बार तो ये आ गया और इसका एक बार रिपीटेशन न ध ये हो गया, अब न ध कहीं नहीं मिलेगा। इसी प्रकार न द का एक बार तो ये आ गया, दूसरी बार न द दूसरी बार नहीं हुआ, एक बार रिपीटेशन ये हो गया, ठीक है, एक बार तो न द है ही, लेकिन एक प्रकार से यहाँ पे मंद भी अपन पूरा पढ़ सकते हैं, न द को न पढ़े तो मंद देखिए एक बार तो ये रहा, एक बार इसका रिपीटेशन यहाँ हो गया। यहाँ पे वन है एक बार रहा और वन है एक बार इसका रिपीटेशन यहाँ पे हो गया। तो इस प्रकार से रिपीटेशन जो है वो केवल एक ही बार हो, बार बार न हो। न ध यहाँ एक बार है, दूसरी बार यहाँ आया, तो ये एक ही बार तो रिपीटेशन हुआ। पदे यहाँ पर एक बार है और एक बार इसका क्या हो गया, यहाँ पे रिपीटेशन हो गया। तो इस प्रकार का अलंकार छेकानुप्रास अलंकार कहलाता है। उम्मीद है बड़े अच्छे से आपको ये समझ में आ गया होगा। ठीक है साथियों, चलिए आगे बढ़ते हैं। साथियों आप इनको लिख लीजिएगा और लिखोगे तो मेरे हिसाब से अच्छे से समझ में आ जाएंगे। आगे बढ़ते हैं, देखिए वर्त्यानुप्रास अलंकार को देख लेते हैं।
वर्त्यानुप्रास अलंकार जो है वो क्या देखिए, जब किसी पद में किसी व्यंजन या व्यंजन समूह की दो या दो से अधिक बार आवर्ती हो रही हो तो वहां वर्त्यानुप्रास अलंकार हो जाएगा। देखिए एक बार ही सिर्फ आवर्ती हो रही हो, एक ही बार रिपीटेशन हो रहा हो, वहां छेकानुप्रास। दो या दो से अधिक बार हो रहा हो तो वहां पे वर्त्यानुप्रास होगा। देखिए लता कुंजम गुंजम मदन मदव मदव दली पुंजम चपल चपलयन समांगलिंगनम दुर्त तरंग मंगनम परबल परबलयनम मरुमंदम मंदम दलित मरविंदम तरलयनम रजो वृंदम विंदम कीर्तिम करंदम दिशी दिशी। देखिए साथियों ये एक श्लोक है, इसका न तो मुझे अर्थ पता है, देखिए सही बताऊंगा, न मेरे हिसाब से आपको भी पता होगा। जिसको पता है बहुत अच्छी बात है, वो आसानी से पहचान सकता है, लेकिन अपन इसको कैसे पहचाने। यहाँ पे देखिए साथियों आपको स्पष्ट तौर पे दिखाई देगा, प्रस्तुत पद में प्रथम चरण में ए और जय ये जो वर्ण है, इसके द्वितीय चरण में अंग, ठीक है, और तृतीय चरण में नद वर्ण और चतुर्थ चरण में नद वर्णों की दो दो बार आवर्ती हुई है, ठीक है, और प्रयोग तीन तीन बार। एक बार आवर्ती का मतलब है कि दो बार प्रयोग हो, ठीक है, एक बार आवर्ती हुई है, यहाँ पे देखिए छेकानुप्रास में एक बार आवर्ती होती है, मतलब दो बार प्रयोग। पदे की आवर्ती एक बार हुई है, यानी मतलब दो बार इसका प्रयोग है। वनय का दो बार प्रयोग है, एक बार आवर्ती हुई है। मंद की एक बार आवर्ती हुई है, मतलब दो बार प्रयोग है। इसी प्रकार से यहाँ पे जो है वो आपका वर्त्यानुप्रास क्या होता है, जिसमें आपके आवर्ती जो है वो साथियों क्या हो, दो या दो से अधिक बार आवर्ती हो तो उसको वर्त्यानुप्रास अपन कहते हैं। और यहाँ पे देखिए ई जय जो है, ई जय, ई जय और ई जय, यहाँ पे कितनी बार आया है, तीन बार आया है, ठीक है, यानी कि दो से अधिक बार आवर्ती हो गई इसकी, दो सॉरी दो बार आवर्ती हो गई भाई, एक बार तो खुद है ही, पहली बार आवर्ती ये रही, दूसरी बार आवर्ती ये हो गई। इसी प्रकार आपका यहाँ पे जो है अंग, अंग जो है, अंग है, अंग है ये रहा, इस प्रकार से जो लिखा है इसका मतलब अंग तो आधा है और ग जो है वो पूरा है, ठीक है। इसकी आवर्ती भी कितनी बार हुई है, दो बार हुई है यहाँ पे, और ठीक है दो बार नहीं साथियों, एक बार ये रही, तीन बार इसकी आवर्ती हुई है। तो यहाँ पे देखिए पहली बार तो ये खुद है, दो बार इसकी आवर्ती होगी, सॉरी तीन बार नहीं दो बार आवर्ती हुई है, यानी कि तीन बार ये प्रयुक्त हुआ है। तो साथियों इसी प्रकार मंद, मंद और यहाँ पर भी आ जाएगा आपका मंद का, सॉरी न द का, मंद का नहीं है, न द, न द एक बार, एक बार यहाँ आवर्ती हुई, दूसरी बार यहाँ आवर्ती हो गई। इस प्रकार से साथियों अपन इनको बड़े आसानी से पहचान सकते हैं। तो ये कौन सा अलंकार होगा आपका, वर्त्यानुप्रास अलंकार होगा। चलिए साथियों आगे बढ़ते हैं।
फिर है श्रुत्यानुप्रास अलंकार। श्रुत्या अल, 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 आपका अलंकार क्या होता है, श्रुत्यानुप्रास, वो देखते हैं। जब किसी पद में एक ही उच्चारण स्थान तालु, दंते आदि वाले वर्णों को बार बार प्रयोग होता है तो वहाँ श्रुत्यानुप्रास अलंकार जो वो माना जाता है। जैसे तुलसीदास सदा तव त्राता, तो प्रस्तुत पद में दंते वर्णों का साथियों क्या हुआ, बार बार प्रयोग हुआ है। दंते द, मतलब दंते जो वर्ण होते हैं दांतों से टकरा के एक प्रकार से त, थ, द ये वाले दंते वर्ण होते हैं, तो इनका प्रयोग जो है वो बहुत ज़्यादा बार यहाँ पे हुआ है साथियों। इस वजह से जो है ये कौन सा आपका कहलाएगा, श्रुत्यानुप्रास अलंकार। ये उच्चारण के आधार पे होता है, ठीक है। वर्त्यानुप्रास और छेकानुप्रास मतलब व्यंजन और व्यंजन समूह की आवृत्ति के आधार पे होता है। अगर एक बार आवृत्ति है यानी दो ही बार अगर कोई वर्ण व्यंजन या व्यंजन समूह आ रहा है तो वहाँ छेकानुप्रास, तीन बार या तीन से अधिक बार आ रहा है तो वहाँ पे आपका वृत्त्यानुप्रास और श्रुत्यानुप्रास होगा कि उच्चारण स्थान मतलब एक लाइन में एक से अधिक बार, मतलब जैसे तालु वर्ण है उनके बार बार रिपीटेशन हो रहा है, दंते का हो रहा है बार बार, या आपका अलग का ओष्ठ्य का हो रहा है बार बार, तो जो है वहाँ पे आपका श्रुत्यानुप्रास अलंकार जो है वो हो जाएगा। ठीक है साथियों, चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर है अंत्यानुप्रास अलंकार। लाटानुप्रास को सबसे लास्ट में अपन पढ़ेंगे। अंत्यानुप्रास अलंकार क्या, देखिए, जब किसी पद में चरणों के अंत में समान व्यंजन एवं स्वर समूह की आवर्ती होती है तो वहां अत्यानुप्रास अलंकार होता है। बहुत ही बढ़िया है। देखिए, केशय कास्त केशय कास्त बकविकास है कायः प्रकटित कर करभ विलास है चक्षुर गद्वार कल्पम वेत्ति न चेतः काम। साथियों इसको आप पढ़ लीजिएगा, थोड़े पढ़ने में मेरे समस्या खुद को देखिए, संस्कृत में मुझे ढंग से पढ़ना वगैरह थोड़ा सा कम आता है, लेकिन मैं आपको तरीका बता दूंगा कि इसको कैसे हल करना है। ठीक है, तो देखिए इसमें करना क्या, देखिए अपने को यहाँ पे साफ लिखा हुआ है कि यहाँ पे जो प्रत्येक पद के चरण में अंत में समान व्यंजक आएंगे। दे यहाँ पे देखिए क्या आया हुआ आपके, देखिए यहाँ पे विकास है, एक प्रकार से स है, ठीक है, व्यंजन एवं स्वर समूह, तो व्यंजन यहाँ पे सह है, यहाँ पर भी सह है। ठीक है, प्रस्तुत पद में चरणों के अंत में समान व्यंजन स्वर समूह जैसे आस है, ठीक है, और अल्पम, तो सह यहाँ पे है, सह यहाँ पे भी है। इसी प्रकार से साथियों यहाँ पे वैसे अल्पम दे रखा है, अल्पम किस प्रकार से निकला, क्योंकि क में ए भी तो है, तो अल्पम यहाँ से भी अपन क में ए भी है तो अल्पम बना सकते हैं, और इस प्रकार से यहाँ पर भी अल्पम जो वो बनता है। तो अल्पम भी रिपीट हो रहा है और सह का भी रिपीटेशन जो है वो आशय नहीं होगा, और आशय हो भी सकता है। देखिए आशय स्वर निकाल लिया यहाँ पे, देखिए विकास में का जो है इसमें आ भी तो है तो आशय हो जाएगा, और यहाँ पे भी ला में आ भी तो है तो आशय हो जाएगा। तो आशय आशय दो बार यहाँ पे है, यानी कि जो अंतिम जो आपका प्रत्येक पद का जो अंतिम आपका शब्द है उसमें जो अंत में व्यंजन या फिर स्वर समूह जो है वो सेम होंगे तो वो होगा आपका अंत्यानुप्रास अलंकार। अनुप्रास अलंकार के आपके चार भेद बता दिए आपको। पहले दो भेद छेकानुप्रास और आपका जो एक और मैंने आपको बताया छेकानुप्रास के अलावा वह है वृत्त्यानुप्रास। ये जो दोनों हैं ये आपके किसके आधार पे चलते हैं, ये आपके व्यंजन और व्यंजन समूह की आवृत्ति के आधार पर है। दो बार आया छेकानुप्रास, तीन बार आया या तीन से अधिक बार आया वृत्त्यानुप्रास हो जाएगा। श्रुत्यानुप्रास यानी कि अगर एक ही उच्चारण स्थान वाले वर्ण अगर बार बार में आते हैं तो वहाँ श्रुत्यानुप्रास हो जाएगा। अंत्यानुप्रास यानी अंत्या, अंत्या का मतलब होता है अंत में, अगर पद के अंत में जो व्यंजन या स्वर समूह जो है वो अगर समान आ रहा है तो वहाँ पर आपका कौन सा हो जाएगा साथियों, अंत्यानुप्रास अलंकार हो जाएगा। अब अपन बात करेंगे सबसे महत्वपूर्ण लाटानुप्रास अलंकार की। देखिए लाटानुप्रास और यमक अलंकार में निश्चित रूप से काफ़ी समानताएं हैं, इसीलिए लाटानुप्रास को लास्ट में पढ़ा रहा हूं ताकि यमक अलंकार भी साथ में इसकी करवाएं अपन। तो देखिए सबसे पहले लाटानुप्रास को देखते हैं कि जब किसी पद में शब्द एवं अर्थ दोनों की ज्यों की त्यों आवृत्ति होती है एवं तात्पर्य मात्र का अर्थ भेद होता है, वहां लाटानुप्रास अलंकार आएगा। देखिए लाटानुप्रास कहाँ आएगा, एग्जाम्पल देखिएगा। कौमुदी यति आयति वृक्षा भाष्य भाष्य परिश्रम है, कौमुदी यदि नायति वृथा भाष्य परिश्रम है। अर्थात यदि को यदि किसी को कौमुदी का ज्ञान है तो उसके लिए भाष्य पढ़ना व्यर्थ तथा जिसे कौमुदी का ज्ञान नहीं है तो उसके लिए भी भाष्य पढ़ना व्यर्थ है। कौमुदी मतलब है, देखिए लघु सिद्धांत कौमुदी और सिद्धांत कौमुदी दो संस्कृत की एक प्रकार से व्याकरण की पुस्तकें आती हैं और इनकी जिसको नॉलेज है, कौमुदी का जिसको ज्ञान है उसको फिर भाषा पढ़ने की कोई आवश्यकता नहीं है क्योंकि उसको संपूर्ण नॉलेज है, और जिसको कौमुदी का ही ज्ञान नहीं उसको भाषा पढ़ना भी उसका व्यर्थ है क्योंकि वो भाषा सीख नहीं सकता। लेकिन साथियों अपने ऊपर इसको मत लेना, अपने को भाषा का निश्चित रूप से ज्ञान नहीं है, संस्कृत भाषा कौमुदी का अपने को निश्चित रूप से ज्ञान नहीं है, लेकिन जितना अपने परीक्षा में आएगा उतना ज्ञान अपने को है, उतना अपन नंबर निचोड़ लेंगे। बस यही अपना कार्य है, यही अपने को करना, नंबर अपने को मिल जाएंगे। ठीक है साथियों, अब देखिए यहाँ पे आपको निश्चित तौर पे स्पष्ट रूप से कुछ शब्द जो है देखिए साफ साफ लिखा, जब किसी पद में शब्द एवं अर्थ दोनों ज्यों की त्यों रिपीटेशन हो जाए, मतलब जो पहली लाइन है ना आपकी, जो पहले शब्द किसी पद में शब्द एवं अर्थ दोनों की रिपीटेशन ऐसे की ऐसी हो, लाटानुप्रास अलंकार की एक ही पहचान रखनी है आपको। जो पहली लाइन होगी उसी के शब्द दूसरी लाइन में मिलेंगे, थोड़े बहुत चेंजेस के साथ, ठीक है, थोड़े बहुत चेंज होंगे। जैसे कौमुदी यहाँ पर लिखा हुआ, दूसरी लाइन में भी कौमुदी है, यहाँ पे यदि, यहाँ पर भी यदि, आयाति की जगह नायाति है, तो इसको आप नहीं मान सकते। वृथा वृथा, भाष्य भाष्य, परिसर में परिसर में, तो इस प्रकार पहली लाइन दूसरी लाइन में मिलेगी, वहाँ पे लाटानुप्रास अलंकार ही निश्चित तौर पे होगा। ये आपको ध्यान में रखना है। पहली लाइन दूसरी में मिल गई, लाटानुप्रास अलंकार साथियों निश्चित रूप से हो जाएगा। जो छंद का टॉपिक है ना साथियों आपका, मैंने इतना शानदार आपको वहां पे करवाया है। पहले दो तीन शब्दों को पढ़ करके आप ये बता पाओगे कि इसमें कौन सा छंद है। इतनी शानदार ट्रिक्स आपको बताई हैं। और जितने भी संस्कृत के नए टॉपिक्स ऐड हुए हैं साथियों, वो भी मैंने आपको करवा दिए हैं, ठीक है। तीन टॉप चार टॉपिक ऐड हुए हैं, अलंकार वाला चौथा टॉपिक है, लास्ट टॉपिक अपना चल रहा है संस्कृत का। बाकी जो पुराने टॉपिक्स थे संस्कृत के सिलेबस के वो पूरे हो चुके हैं। Reet level one level two Sanskrit जो है इस नाम से प्लेलिस्ट है और उस प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। हमारे संस्कृत के सारे वीडियोज़ आप वहां जा करके देख सकते हो और जो नए टॉपिक्स ऐड हुए हैं वो भी वहां पे आपको मिलेंगे, जिसमें आपका जो पहले एक टॉपिक मैंने आपको करवाया कि ये जस्ट पीछे वाला एक प्रकार से आपका जो माहेश्वर सूत्र है ये वाला टॉपिक, संख्या ज्ञान का टॉपिक, समय ज्ञान का टॉपिक, ये तीनों करवाए जा चुके हैं। इनको निश्चित रूप से आप करिएगा, डेफिनेटली फायदा होगा। और लाटा आज अपन अनु अलंकार जो वो पढ़ रहे हैं और अलंकार का ये पहला भाग है अपना, दूसरा भाग कल आएगा क्योंकि अलंकार का थोड़ा सा बड़ा टॉपिक है, इसलिए दो तीन वीडियो इसके बनेंगे, ठीक है साथियों। चलिए आगे देखते हैं। लाटानुप्रास मेरे हिसाब से समझ में आ गया होगा, मतलब पहली लाइन का रिपीटेशन दूसरी में हो जाए कुछ शब्दों को छोड़ करके, तो वो आपका लाटानुप्रास अलंकार होगा। यमक अलंकार में क्या डिफरेंस है लाटानुप्रास से? डेफिनेशन वो कि वह लगभग सेम है। देखिए, जब किसी पद में किसी संपूर्ण शब्द की आवृत्ति होती है तथा उनका अलग अलग अर्थ प्रकट होता है अथवा कोई अर्थ नहीं निकलता है तो वहाँ यमक अलंकार होता है। अब देखिए साथियों, अपने को चूंकि अर्थ निकालना अपने को नहीं आता, अपन यही मानते हैं कि अपने को संस्कृत के शब्दों का अर्थ निकालना नहीं आता है, अगर अर्थ आता तो इतनी समस्या ही अपने को नहीं होती। तो अर्थ निकालना अगर नहीं आए फिर भी अपन कैसे कर सकते हैं, देखिए। चलिए यमक अलंकार का एग्जाम्पल देखते हैं। यमक अलंकार का एग्जाम्पल है, देखिए, नव पलास नव पलास पलास वनम पुरः सफुट पराग परागत पंकजम मृदुलतान लतानाम मलोकयत स सुरभिम सुरभिम सुमनोभ्रेह। तो साथियों यहाँ पे देखिए एक प्रकार से आप देख पाएंगे कि यहाँ पर भी जो है लाटानुप्रास की तरह शब्दों की आवृत्ति हो रही है। वहाँ पे भी देखिए आपको दिखाना चाहूँ एक बार फिर से, तो देखिए लाटानुप्रास में भी ये कौमुदी ये रही, कौमुदी ये रही, आव आपकी यदि, वृथा वृथा, भाष्य भाष्य, परिश्रम परिश्रम, यहाँ पर भी शब्दों की आवृत्ति है। और सेम आपके आपका यमक जो अलंकार है उसमें भी शब्दों की आवृत्ति है। तो कैसे पहचानेंगे? देखिए साथियों, आपका जो लाटानुप्रास है उसमें पहली लाइन में जो शब्द आते हैं उनकी रिपीटेशन उसी लाइन में नहीं होती है, दूसरी लाइन में रिपीटेशन उसकी होती है लाटानुप्रास में, है ना। पहली लाइन के शब्द दूसरी लाइन में वहां पे मिलते हैं। और यहाँ पर जो शब्द रिपीट होंगे साथियों वो आपके कैसे होंगे, पहली लाइन वाले शब्द का रिपीटेशन पहली लाइन में मिलेगा। जैसे पलास पलास, पराग पराग, ठीक है, लता लता, लतांत या लतांत, ठीक है, सुरभिम सुरभिम। तो आप देख पाएंगे मतलब जिस मतलब इसी लाइन का रिपीटेशन इसी में ही मिलेगा। इस एक मतलब एक लाइन में जो शब्द रिपीट होना है वो उसी लाइन में मिल जाएगा, दूसरी में नहीं जाएगा। इसी प्रकार पराग है, वो पराग आपको दूसरी लाइन का शब्द वो दूसरी में मिलेगा, तीसरी लाइन के शब्द का रिपीटेशन तीसरी में ही मिलेगा। तो इस प्रकार से जो रिपीटेशन होता है साथियों वो आपके हमेशा किस अलंकार में होगा, यमक अलंकार में होगा। लाटानुप्रास और यमक में मेरे हिसाब से अंतर समझ आ गया होगा। निश्चित रूप से अगर अनुप्रास अलंकार और आपका यमक अलंकार से प्रश्न आता है तो आप लोग निश्चित रूप से गलत नहीं करोगे। और मुझे पूर्ण विश्वास है कि प्रश्न बनेगा तो यही इन्हीं अलंकारों से साथियों बनने की पूर्ण संभावना है, क्योंकि दोनों काफ़ी बढ़िया एक प्रकार से अलंकार भी हैं और अनुप्रास अलंकार के काफ़ी भेद भी हैं, तो यहाँ से प्रश्न लगभग निकलने की संभावना है। अगर आपको साथियों वीडियो अच्छा लगा हो, हमारा मैटर आपको पसंद आया होगा, ऐसे ही वीडियोज़ आपके लिए और भी लेकर के आऊँगा। निश्चित रूप से आपको चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना चाहिए, क्योंकि सारे के सारे सब्जेक्ट्स मैंने यहाँ पे आपको करवा दिए हैं ऑलरेडी, ठीक है। जो नए टॉपिक्स ऐड हुए हैं वो भी मैं करवा रहा हूँ आपको सभी सब्जेक्ट्स के, तो निश्चित रूप से आपको जुड़ना चाहिए चैनल से और इससे फ़ायदा उठाना चाहिए। जो साथी नए हैं चैनल के ऊपर वो निश्चित रूप से चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि उनको हमारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिल सकें। ठीक है साथियों, मिलेंगे अपन अगले वीडियो में एक और नए शानदार टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।